CTET 2024 का Exam 21 जनवरी को संपन्न हुआ। दो पालियों में Exam कराया गया। पहली पाली में पेपर टू अर्थात जूनियर, दूसरी पाली में पेपर वन अर्थात प्राइमरी का पेपर कराया गया। आप में से जो सदस्य इस वीडियो को देख रहे हैं, शायद उनमें से प्रत्येक सदस्यों ने दिया हो। जब से आपने यह पेपर दिया, पेपर देने के दौरान ही दौरान ही इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि जब पहला पेपर कंप्लीट हुआ था अर्थात पहली पाली का, उसी दौरान आपको बहुत सारे अलग-अलग रिसोर्सेज से मैसेजेस और संदेश आने दिखने शुरू हो गए कि पेपर लीक हो गया, चीटिंग हो गई और यह पेपर अब रद्द होगा, अब आगे पेपर देने का कोई फायदा नहीं है। मैंने एक वीडियो आपको दिया था जिसमें मैंने इस बात को लेकर के आपसे कहा भी था कि जिन्होंने दूसरा पेपर दिया होगा निश्चित तौर पर इसका प्रभाव उनके पेपर के परफॉर्मेंस पे पड़ा होगा। रिजल्ट जब आएगा तो उसका इंपैक्ट आपको उस रिजल्ट पर भी देखने को मिलेगा। इस सच्चाई को आप इस सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ सकते। जब से पेपर समाप्त हुआ है, मैंने तो उसी दौरान से बोल दिया, लेकिन उसके बाद से आपको लगातार अलग-अलग YouTube चैनल्स पर, अलग-अलग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर एक नहीं, दस नहीं, बीसियों वीडियो आपको देखने को मिले होगी। डेली दो से तीन आपको अलग-अलग रिसोर्सेज से वीडियो दिखती होंगी। लोग सच्चाई का दावा करते होंगे और कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस आपके सामने आते होंगे अलग-अलग वीडियो के माध्यम से। कोई कहेगा paper cancel question mark, paper cancel हुआ कि नहीं हुआ, अब आप इस सच्चाई को जानो। क्या दोबारा होगा पेपर, इसकी सच्चाई जानो। और आपसे भी राय मांगी जाएगी कि आप बताओ क्या चाहते हो, कि पेपर देना चाहते हो कि नहीं देना चाहते हो। तो निश्चित तौर पर ये आपके मन में या आपकी तरफ से भी यहाँ पर एक क्वेश्चन बन ही जाता है, एक विवाद का विषय आपके मन में भी आ जाता है, आपकी तरफ से विवाद जनरेट होता है, क्योंकि आप में से बहुत सारे सदस्य, बहुत सारे नहीं मैक्सिमम सदस्य जो केवल ईमानदारी से पेपर देने का कार्य करते हैं, पेपर देते हैं, उन्होंने उनका चीटिंग से कोई लेना देना नहीं होता है। हाँ, वो इस बात को लेकर जरूर परेशान होते हैं कि अगर किसी ने हमारे समकक्ष आकर चीटिंग करी और हम, हम उसमें पिछड़ गए तो उनको अपने स्कोर को लेकर के चिंता रहती है, तो वहां पर उन्हें लगता है कि हमें अन्याय हुआ है। अन्यथा उनके मन में ये बिल्कुल नहीं होगा कि पेपर फिर से हो। जिन्होंने ईमानदारी से दिया है और उनको लगता है कि हम अच्छा स्कोर कर सकते हैं, उनके मन में बिल्कुल नहीं होगा कि पेपर फिर से हो। यह क्वेश्चन पूछा जाता है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका पेपर खराब हुआ होगा, जो प्रभाव में आकर सही से परफॉर्मेंस नहीं किए होंगे, तो निश्चित तौर पर कहेंगे कि पेपर फिर से होना चाहिए। यह प्रश्न आपसे ही पूछा जाता है, क्या दोबारा पेपर होगा? ठीक है, सीबीएसई का आया जवाब। ये वीडियो मैंने देखा कि बहुत सारी वीडियो आई, सीबीएसई का आया जवाब, कोई जवाब नहीं आया, आया नहीं आया। ठीक है, रोज आपको एक वीडियो दिखेगा, दूसरे तीसरे घंटे के बाद दिखेगा सीबीएसई का आया जवाब। सीबीएसई ने क्या जवाब दिया मुझे नहीं पता चला अभी तक, मैं आपको सही बता रहा हूं। और जो मुझे अंदर से पता चली है बात है उसको मैं जरूर आपसे साझा कर दूंगा।
जो मुझे मेरी नॉलेज में है, जो मेरे लेवल का है, जो मेरी कैपेबिलिटी है जितना जान लेने की, जैसे आप जान लोगे वैसे मैं भी थोड़ी बहुत जानकारियाँ अर्जित कर लूँगा और मैं आपके सामने ईमानदारी से आकर उन बातों को रख दूँगा और आपको सही संदेश दूँगा जो सच में आपको करना है। तीसरा, आपके साथ हुआ अन्याय, मतलब केवल आपको हाइपर किया जाएगा, आपको टेंशन दी जाएगी कि चलो आपके साथ अब अन्याय हुआ, अब आप आओ इस लड़ाई में हमारे साथ बनो, हमारे साथ बन करके जो है, हमारे साथ आकर के इस अन्याय से, इस चीटिंग से आप निजात पाओ और फिर से पेपर की मांग करो या पेपर को कैंसिल कराओ या पेपर वही रहने दो। और इसमें एक दो प्रश्न तो मैंने ऐड ही नहीं किया कि क्या कब आएगा रिजल्ट, क्या आंसर सीट आएगी, क्या होने वाला है, क्या आगे का भविष्य है। बहुत सारी बातें इस तरह के अलग-अलग वीडियो के माध्यम से आपको देखने को मिलती हैं। मेरा बस आपको एक ही संदेश है, गुमराह ना हो, सच्चाई को जानिए। सच्चाई एक अभ्यर्थी के तौर पर जानिए, एक सिस्टम के तौर पर भी जानिए। पहली बात, पेपर हुआ, मैं आपको कंफर्म कर दूँ, पेपर में निश्चित तौर पर चीटिंग हुई है। और मैं आपको यह भी कह रहा हूँ कि कोई भी पेपर बिना चीटिंग के नहीं होता है, इसमें कहीं से भी गलत नहीं है और सच में सब में चीटिंग होती है। और ऐसे विकृत मानसिकता के लोगों को पहली चीज तो धिक्कार है, जो चीटिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, जो चीटिंग को प्रोत्साहित करते हैं। इससे कितने लोगों का दिमाग, कितने लोग की मेहनत, कितने लोग का कार्य प्रभावित होता है, उनको इससे कोई लेना देना नहीं होता है। कितने लोग इसके लिए कितनी प्लानिंग करते हैं, छह महीने सात महीने से कोचिंग करके पढ़ाई लिखाई करते हैं, उसके बाद कहीं जाकर के वो पेपर देने जाते हैं, इतनी जद्दोजहद, इतनी भीड़ में अपना सब कुछ दांव पे लगा करके वो पेपर देते हैं। पेपर देने के बाद पता चलता है कि Paper Cancel हो गया, दोबारा से पेपर देना पड़ेगा, फिर से वही एफर्ट, फिर से वही मेहनत, फिर से वही खर्चे, इन सब चीजों से उनको कोई अर्थ नहीं, उनको केवल अपने लाभ से मतलब होता है कि हम चीटिंग करा करके इस पेपर को पास करा देंगे, या ऐसे भी लोग जो चीटिंग हो करके इस परीक्षा को पास कर लेंगे। ऐसे लोगों को पहली चीज तो मेरी तरफ से सेम है, धिक्कार है। ऐसे लोग जीवन में कुछ नहीं कर सकते, केवल वो चीटिंग ही चीटिंग करते रह जाएँगे। तो निश्चित तौर पर पेपर में चीटिंग हुई है, इसमें कतई दो राय नहीं है। लेकिन फिर मैं आपको बताऊँ, जब दूसरा प्रश्न आता है कि क्या दोबारा होगा Exam, तो लिख लो, गारंटी से Exam नहीं होगा। ठीक है, Exam नहीं होगा। सीबीएसई ऐसा कुछ नहीं कराने की मूड में है, सीबीएसई का कोई जवाब नहीं आया है। आप लिख लीजिएगा, आपके साथ सच में अन्याय हुआ, इस बात को मैं मानता हूँ। जितने लोग चीटिंग के माध्यम से कंपेयर किए जाएँगे तो उनके साथ निश्चित तौर पर अन्याय हुआ, यह मैं मानता हूँ। लेकिन जो सही सच्चाई है उससे मुँह ना मोड़ो, उसको जानो कि सच में क्या हुआ है हमारे साथ और हमें आगे क्या फेस करने, हमें हमें करना है। हम अब इसी में उलझे रहें कि हाँ पेपर सर होना चाहिए, पेपर नहीं होना चाहिए, पेपर होगा कि नहीं होगा, रिजल्ट का क्या होगा, कैसे होगा। तो मैं आपसे यही कहता हूँ कि आप एक अभ्यर्थी के तौर पर अपने प्रति सेल्फिश होइए। अपने प्रति सेल्फिश होने का मतलब अपनी चीजों को समझिए। जब भी आप परीक्षा दीजिए उस परीक्षा के नेचर को समझिए और उस नेचर के हिसाब से अपनी प्लानिंग को तय करिए। अब इन सब गतिविधियों में आकर के केवल और केवल अपनी आगे की रणनीतियों में आप अपना दिमाग और समय खपा रहे हैं।
ठीक है, अन्याय को लेकर के, डिस्कशंस को लेकर के, इस बात को लेकर के, उस बात को लेकर के, तो मैं आपको कंफर्म कर दूँ, सीबीएसई का अभी तक कोई जवाब नहीं आया है, दोबारा पेपर होने की कोई गुंजाइश नहीं है। जल्द ही आंसर सीट मिलेगी, आंसर की मिलेगी और जल्द ही आपका रिजल्ट भी आएगा। आगे की संभावनाओं पर कार्य करना शुरू कर दो, जो भी आपको आगे इससे शिक्षक भर्ती मिलती है उसको देखना शुरू कर दो, और जिनका पेपर खराब हुआ अगले पेपर के लिए वो लोग प्लान करना शुरू कर दे कि जुलाई अगस्त का जो पेपर होगा उसमें पार्टिसिपेट करें। ये मैं आपको कंफर्म कर रहा हूं। हाँ, फिर मैं आपको एक बात पूरे आश्वासन और पूरे जो है कॉन्फिडेंस से कह रहा हूं, सीबीएसई ने निश्चित तौर पर इसकी मीटिंग करी, उन्होंने एक कमेटी तैयार करी है, मैं इसको आपको कंफर्म कर रहा हूं। उन्होंने एक कमेटी तैयार करी है, उस कमेटी में उन्होंने जो टीम बनाई है वह टीम उन उन जगहों पर जो संदिग्ध जगह थे, जहां जहां पेपर के लीक होने की बातें आई हैं, जहां जहां से व्हाट्सएप पर अलग-अलग माध्यम से पेपर के लीक होने की पुष्टि हुई है, वहां पर वो लोग जांच करेंगे। अब उस जांच में उनको क्या मिलता है, उसका क्या कितना समय लगता है, ये हम आप कुछ नहीं कह सकते हैं। तो उन्होंने इस बात का आश्वासन दिया है कि हमारी टीम इसकी जांच करेगी। अगर हमारे माध्यम से यह पुष्टि हो जाती कि सच में पेपर में चीटिंग हुई है, तो उन उन सेंटर्स पर जो संदिग्ध सेंटर्स हैं वहां वहां पुनः पेपर कराए जाएंगे, चाहे वो पेपर टू का होगा चाहे पेपर वन का होगा, दोनों की बात उन्होंने करी है। इसके अलावा सीबीएसई ने अपनी इसमें कोई गलती नहीं मानी है। उसने सीधी सीधी गलती सेंटर्स की, उसने सीधी सीधी गलती उस ऑर्गेनाइजेशन की जिसने पेपर कराया है उनकी गलतियों को थोपा है, और वो भी कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड या ऑफिशियल जवाब नहीं दिया है कहीं पर भी। इतनी सारी बातें हो रही हैं, इतने सारे यूट्यूबर्स के कमेंट्स आ रहे हैं, इतने सारे यूट्यूबर्स के बयान आ रहे हैं, और आप सब भी उसमें अपनी सक्रियता दिखा रहे हो, लेकिन उनके ऊपर कुछ भी नहीं होने वाला है। वो कुछ भी किसी भी प्रकार के एक्शन के मूड में नहीं है, क्योंकि वो मानते ही नहीं कि हमारी तरफ से कोई गलती हो रही है। और इतनी बड़ी परीक्षा को फिर से कराए जाने के किसी भी एक परसेंट भी पक्ष में वो नहीं है। इस बात को लिख लीजिए आप लोग। तो मेरा बस इतना ही कहना है कि अगर आपने पेपर दिया है तो आप बहुत परेशान ना हो, इससे नौकरी हमें मिलती है, लेकिन डायरेक्ट पक्षे नहीं होता है। इससे हम अच्छा स्कोर अर्जित कर सकते हैं, ये सत्य है, लेकिन ये शिक्षक भर्ती नहीं है, ये भी आप जानिए। मुझे तो पता नहीं, मैं अपने दिमाग से सोचूं तो पता नहीं लोग के मन में कैसे आता है कि हम इस पेपर में भी चीटिंग कर लेंगे और चीटिंग करके क्या वो सिद्ध कर देंगे, क्या अचीव कर लेंगे, मुझे तो पता नहीं क्या भाई, सोच ही नहीं सकता मैं इस चीज को। इससे हमको लगता है कि इससे करके अगली परीक्षा को कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, या उनके दिमाग में फिर हो कि अगली परीक्षा में भी इसी प्रकार से चीटिंग का मौका मिल जाएगा, इसी प्रकार से चीजें मिल जाएंगी। तो भाई ऐसे लोग तो जीवन में अब पता नहीं क्या कर सकते, उनके लिए मैं कुछ कह नहीं सकता हूं। लेकिन मैं बार-बार आपको यही संदेश देना चाहूंगा अपनी तरफ से कि आप इन गतिविधियों से अब निकलिए, ठीक है, आप इन गतिविधियों से निकलिए और अपनी आगे की प्लानिंग को प्रिपेयर करिए। डी ट्रिपल एस बी का पेपर लगा, उसका आपको नोटिफिकेशन दिखा और उसको लेकर के आप इस समय जुड़ जाइए। बिहार की जो वैकेंसीज आपके सामने, उसको लेकर के जुड़ जाइए। उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्ती भी आपके सामने जल्द ही देखने को मिलेगी, उसको लेकर के भी आप लग जाइए।
उसका विभाग और सारी चीजें आपको फरवरी में गठित होती दिखेगी, आयोग का गठन होगा और जो उनकी सक्रियता होगी उस पर भी आप लोग लग जाइए। जहां जहां आपको CTET का उपयोग दिखता है वहां वहां पर आप अपनी सक्रियता के साथ, अगर आपने देखा है कि हमने अच्छा परफॉर्म किया है तो आप उन पर लग जाइए। मैं अपने जानकारी के हिसाब से आपको अपने कॉन्फिडेंस से कह सकता हूं कि अगले सप्ताह तक आपको इसका आंसर शीट भी मिल जाएगा, इसका रिजल्ट भी आ जाएगा, आंसर की भी मिल जाएगी मतलब, और रिजल्ट भी आ जाएगा। तो कुल मिला के यह पेपर यथाचित जैसे है वैसे ही होने जा रहा है, इसमें कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं होने जा रहा है। ना Paper Cancel होगा, ना दोबारा Exam होगा, ना जो है हम कह सकते हैं कि यह जो है फिर से कोई ऐसी बात होगी जिससे कि हम लोग यहाँ पर फिर से उसमें पार्टिसिपेट कर सकेंगे, ना तो कोई सीबीएसई का जवाब आया है। सीबीएसई की जो बातें अंदर अंदर की है उसको लेकर के बहुत सारे लोगों ने देखिए प्रयास भी किया, धरनों में भी गए, धरने क्या मतलब जा करके वहां पर उन्होंने अंदर से बातें करी, तो वहां से हल्के फुल्के आश्वासन जिसको लेकर के मैंने आपसे बातें करी कि उन्होंने कमेटी और टीम की बात करी है कि वो जाकर के विभाग या उन जगहों पर जाकर के वो फिर से बात करेंगे, फिर से वो लोग जो है आ, मतलब उस चीज़ की जानकारी ले लेंगे, जायजा लेंगे कि सच में चीटिंग हुई है कि नहीं हुई। अगर उनको पुष्टि हो जाती है तो निश्चित तौर पर उस पेपर को फिर से वहीं वहीं पर कराए जाने की बात करेंगे। तो वहां पर भी आपको पता ही है कि जिसने ईमानदारी से दिया, जिसने सच में बड़ी मेहनत करी थी, उसके लिए तो दिक्कत है ही है ना। भले ही वो फिर से देगा, फिर अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन वो फिर से तो इफर्ट कर रहा है उस चीज के लिए। ये सबसे बड़ी खराब बात होती है। बाकी मैं आप लोगों से इतना ही कहूंगा कि अलग-अलग वीडियोस को देख करके, अलग-अलग बातों को सुन करके गुमराह मत होइए। आप भी इतने विवेकवान हैं, इतने सिंसियर हैं कि आप चीजों को आकलन, चीजों का आकलन अच्छे से कर सकते हैं। आप भी समझ सकते हैं कि सच में क्या होने जा रहा है, सच में क्या होगा, इस चीज का अंदाजा लगा सकते हैं। हमारी कितनी बातें किस स्तर पर कहां-कहां पहुंच सकती है, इस बात का भी अंदाजा आप लगा सकते हैं। तो कुछ बातों को अपने हिसाब से निर्णय लीजिए और अपने भविष्य के लिए आप कार्य करिए। अब अपने भविष्य के कार्य में आप अपनी CTET की परीक्षा, आगे आने वाली शिक्षक भर्तियों की परीक्षा, इन सब पर अपना फोकस बनाइए और अब तमाम इधर-उधर की चीजों से निकलिएगा। मैं आपके कमेंट्स का, आपके सुझाव का इंतजार करूंगा कि आपके मन में क्या चल रहा है। सच में मैं भी जानना चाहूंगा कि भाई आप क्या चाहते हो। आपके बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास भी आए, बहुत सारे संदेश आए कि आप क्या चाहते हैं। बहुतों का देखिए उसमें भी मत अलग-अलग हैं। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि पेपर हो और बहुत सारे लोग चाहते हैं कि पेपर नहीं हो। तो भाई मैं तो यही कहूंगा कि जो भी आगे आने वाला है, जो भी आपको फेस करने को मिलेगा, उसको आप बस सहर्ष फेस करिए, ईमानदारी से अपना कार्य करिए। जो चीज गलत हुई है उसका गलत रिस्पांस उनको मिलेगा, ये सत्य है, ये मानकर चलिएगा। आज नहीं तो कल मिलेगा, लेकिन मिलेगा श्योर, और इसका उनको जो है खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो ऐसे लोगों से बचिए, ऐसी वीडियो से बचिए, ऐसी झंझावातों से बचिए और अपना कार्य ईमानदारी से करिए। आगे कुछ भी इस पर अपडेट आएगा, मैं बहुत सारी वीडियोस तो नहीं बनाऊंगा, लेकिन जब भी कुछ ऑथेंटिक अपडेट्स मेरे पास आएगा और मैं भी जब चीज़ों से डिस्टर्ब होगा, मैं चीज़ों को समझा, तभी मैं आपके सामने वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ।
आगे कुछ हमारी भी शिक्षक भर्तियों को लेकर के प्लानिंग है, चाहे वो डी ट्रिपल एस बी की हो, उसके कॉमन पेपर की हो, चाहे अलग अलग सब्जेक्टिव पेपर्स की हो, बिहार 3.0 की परीक्षा को लेकर के हो या उसके उसके सब्जेक्टिव या उसके अलग अलग जो है उसके कॉमन पेपर की हो, यूपी टेट और सुपर टेट की आगे की परीक्षा को लेकर के हो और सी टेट की परीक्षा को लेकर के भी हो, तो हम भी एक जिम्मेदार और एक अथेंटिक संस्थान के के नाते, एक जिम्मेदार संस्थान के नाते हम आपको आपकी तैयारियों में मदद करने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको सही सूचनाएं हम प्रोवाइड करेंगे। हम लोग कभी भी इस पर विश्वास नहीं करते कि हम आपको अलग अलग वीडियोस के माध्यम से गुमराह करें, आकर के आपको आशंकित करें, अलग अलग ऐसी बातें बताएं जिसके ना तो सिर है ना पैर है। ये सब चीजों से बिल्कुल हम लोग बचते हैं। हाँ, जरूरी बातें होंगी तो जरूर हम आपके सामने आकर के अपने विचार रखेंगे और स्पष्ट आपके सामने सारी बातों को करेंगे। इसलिए आज मुझे इजाजत दीजिए, मैं आपसे फिर कहूंगा कि बचिए इन बातों से, इन प्रश्नों से, इन वीडियो से और अपना कार्य ईमानदारी से करिए। आगे की तैयारियों में, आगे की प्लानिंग में अपने आप को अब लगा लीजिए। मेरी तरफ से इतना ही। आपके कमेंट्स और सुझाव का इंतजार रहेगा। अगर अच्छा लगे तो आप वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much. धन्यवाद।